Hello guys, welcome back Drx Rabbani YouTube channel. Guys आज जो मैं बात करूंगा manforce स्टेलोंग जेल के बारे में बताऊंगा। ये कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे इसको यूज़ करना है, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट आते हैं, क्या रियल में इससे लगाने के बाद टाइमिंग बढ़ती है, पूरा मैं डिटेल में बताऊंगा इसके बारे में। और इसके लिए बहुत सारी कमेंट्स भी आई है मेरी अदर पुरानी वीडियोस पे, तो इसलिए मैं इस पर अच्छे से रिव्यू करूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, लास्ट तक देखें तभी आपको पूरा समझ में आएगा। चलिए गाइस बिना देरी के शुरू करते हैं वीडियो। मैं हूं Dr suleman और आप देख रहे हैं Drx Rabbani YouTube channel. Guys आज जो बात कर रहे हैं manforce स्टेलोंग जेल के बारे में बात कर रहे हैं। ये अगर इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर क्या क्या पड़ा होता है, इसके अंदर होता है लिडोकेन 2.5% और इसके अंदर होता है प्रिलोकेन 2.5%। ये दोनों जो होते हैं दोनों लोकल एनेस्थेटिक होते हैं, यानी आप लोकल एरिया पे अप्लाई करें और उसको सुन कर देगा। अगर इसकी कंपनी की बात करें, इसको Mankind pharma private limited company manufacture करती है। इसकी एमआरपी एक सौ दस रुपये की होती है और 8 ग्राम का ये जेल होता है। यूजेस जानने से पहले सबसे पहले बात करते हैं काम कैसे करता है। जैसे कि अगर आप इसको किसी पार्ट पर लगाएंगे तो किस तरीके से ये अपना काम करेगा। इसके अंदर प्रिलोकेन और लिडोकेन जो होता है लोकल एनेस्थेटिक होता है, यानी लोकल एरिया पर अप्लाई करेंगे और उसके बाद में दर्द जो कम हो जाएगा। तो ये क्या करता है, जैसा जहाँ पे आपको इसको लगाएंगे, इस, इस जेल को लगाएंगे तो वहाँ पे क्या करेगा, सेंसेशन कम हो जाएगा, जिसकी वजह से जो हमारे सिग्नल्स होते हैं जो ब्रेन तक लेके जाते हैं, यानी जो महसूस कराते हैं, वो ब्लॉक हो जाएंगे। अगर वहाँ पे दर्द होगा तो वो नहीं दिखाई देगा। इस तरीके से ये काम करता है। अगर इसका जनरल यूजेस की बात करें, किस किस चीज़ में इसको इस्तेमाल में लाया जाता है, कि अगर आपके मसल्स में कहीं पे भी दर्द है तो उस दर्द को ठीक करने के लिए इस जेल को इस्तेमाल में लाया जाता है। जैसे कि माइनर सर्जरी करते हैं, कट वगैरह लगाते हैं, मस्से वगैरह होते हैं उनको काट के निकालते हैं, तब भी इस जेल को इस्तेमाल में लाया जाता है ताकि वहाँ पर दर्द ना हो और वहाँ पर सुन हो जाए। ये अगर आप जेनिटल एरिया में इसको यूज़ करते हैं तो वहाँ पे क्या करता है, इसको सुन कर देता है जेनिटल पार्ट को, जिससे कि थोड़ा बहुत टाइमिंग बढ़ जाती है। इसका जो वर्क होता है सिर्फ सुन करना होता है, नमनेस लाना होता है, बाकी इसका और दूसरा काम नहीं होता है। अगर आप इसको लगाएंगे तो सुन हो जाएगा, जिसकी वजह से थोड़ी बहुत टाइमिंग बढ़ जाती है। बाकी अगर इसके साइड इफेक्ट की बात करें, ये किस इसके साइड इफेक्ट क्या क्या आ सकते हैं, जिस जगह पर आप अप्लाई करेंगे, चाहे जेनिटल एरिया में अप्लाई करें या आप किसी और जगह अप्लाई करें, तो यह सॉफ्ट टिश्यूज़ पे अप्लाई करें तो वहाँ पे जो रिएक्शंस वगैरह हो सकती हैं इसके लगाने की वजह, वहाँ पे बर्निंग जैसा हो सकता है, जलन जैसा हो सकता है। तो अगर ऐसी कुछ कंडीशन आती है, जलन जैसा अगर हो रहा है या फिर रिएक्शंस आ रही हैं, तो इसको इस्तेमाल ना करें। अब गाइस बात करते हैं इसको कैसे लगाना होता है। जैसे कि आपके किसी भी पार्ट है, कोई भी एक पार्ट है, जैसे यहाँ पे आपको दर्द हो रहा है, ये यहाँ पे सेंसेशन आपको ख़त्म करना है, तो इसके ऊपर आपको अप्लाई करना है। थोड़ा सा जेल लेना है, जेल लेने के बाद उस पर अप्लाई करना है। जब उस पर अप्लाई करेंगे तो इस एरिया को सुन कर देगा। जब वो एरिया सुन हो जाएगा तो उसकी वजह से टाइमिंग भी बढ़ जाती है। अगर आप जेनिटल एरिया में यूज़ करेंगे तो, और अदर पार्ट में यूज़ करेंगे, दर्द वगैरह अगर होगा तो वो दर्द भी कम हो जाएगा। गाइस बात करते हैं कॉन्ट्राइंडिकेशन की, मतलब कहाँ कहाँ इसको इस्तेमाल नहीं करना है। जैसे कि आंखों से बचा कर रखना है, कान में इसको इस्तेमाल नहीं करना है, या जहाँ पे ज़्यादा कट लग जाता है, ज़्यादा कट जाता है, जख्म वगैरह हो जाता है, तो उस पर भी इसको इस्तेमाल में नहीं लाया जाता है। तो ये गाइस मैंने बताया आपको manforce स्टेलोंग जेल के बारे में। होप सो गाइस आपको पूरा समझ में आएगा, समझ में आएगा प्लीज़ वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे नॉलेजेबल वीडियो के साथ मिलते हैं हम अगली वीडियो में।